Hello guys, welcome to all in next fame. This is Rakesh Chauhan. Friends, आज मैं आप सभी से इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं LT Grade के साथ साथ क्लासेस को लेकर। गाइस, फोर्टीन्थ जैन को मैं हरिद्वार में था और उसके बाद जब वहां से आया तो फीवर, बीमार हो गया उसके बाद, और जिसके कारण मैं आपकी क्लासेस भी अरेंज नहीं कर पाया। बट गाइस, मैं आपको रेगुलर क्लासेस प्रोवाइड कराऊंगा, अब लगभग लगभग सभी चीज़ें ठीक है। वहीं गाइस, स्टूडेंट्स के मन में बहुत ज़्यादा डाउट है LT Grade वैकेंसीज को लेकर और एग्जाम डेट को लेकर, तो आज हम इन सभी पॉइंट्स को देखेंगे। बट उससे पहले गाइस, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जिनको भी ये लगता है कि LT Grade की वैकेंसी नहीं आएगी, वो गाइस तैयारी मत करो। सीधी बात है, तैयारी मत करो। जब वैकेंसीज फाइनली रिलीज हो जाएगी, जब फाइनली रिलीज हो जाएगी वैकेंसी, अपडेट हो जाएगा सब कुछ, तब आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट करना। अगर आपको ये लगता है कि वैकेंसी नहीं आएगी तो अभी तैयारी मत करो, जब आएगी तब आप तैयारी करना। क्लियर है गाइस? वहीं अब आते हैं दूसरी पॉइंट्स पे। आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको ये लगता है कि भाई वैकेंसी आएगी और वो तैयारी भी कर भी रहे हैं। तो गाइस, आप लोग अपनी तैयारी को रोको मत, क्योंकि प्रिपरेशन कंटिन्यू आप करते रहो, वैकेंसीज आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाली है। हाँ, ये बात जरूर है कि बहुत ज़्यादा डिले हो गया, पाँच महीने छः महीने, अप्रोक्स सिक्स मंथ हम मान के चलते हैं, सिक्स मंथ तो डिले हो ही गया भाई। सिक्स मंथ कहते कहते बीत गए कि भाई वैकेंसी आएगी आएगी, बट वैकेंसी डिले हो गई। तो गाइस, क्या वैकेंसी नहीं आएगी? यह एक बहुत ही बड़ा फैक्ट है। बट गाइस, आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जिन्होंने अभी जब अधियाचन लिए गए तो उन्होंने काउंट किया होगा, कहीं से कमेंट्स भी आते हैं नौ हज़ार से ऊपर था, किसी ने काउंट किया, किसी ने दस हज़ार काउंट किया। तो यार बहुत अच्छी खासी वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली। हाँ, ये बात जरूर है कि वैकेंसीज डिले हो रही है और उसके पीछे रीजन यही है, आप लोग जानते हैं क्वालिफिकेशंस को लेके चक्कर चल रहा है उसका, जिसके कारण वैकेंसी अभी तक नहीं रिलीज हुई है। तो क्वालिफिकेशन का जब मामला सुलझ जाएगा तो वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। तो गाइस, exam date आखिरकार क्या होगा, और ये बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को परेशान किया है, क्योंकि स्टूडेंट्स का कहना है कि भाई एग्जाम डेट तो होती अगर वैकेंसी आती तो। वहीं गाइस, आप सभी ने पीएससी का कैलेंडर देखा है और आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं इस चीज़ को लेके कि आप लोग पिछला कैलेंडर उठाओ, पिछला कैलेंडर उठाओ जिसमें आपको दो हज़ार बीस का उठाओ, इक्कीस का उठाओ और साथ ही उन्नीस का उठाओ, अठारह का कैलेंडर उठा के देखो। यहां पर आपको एक चीज देखने को मिलेगी, कॉमन फैक्टर। वो क्या होगा कि जिनकी वैकेंसी रेगुलर आ रही है, हर साल जिनकी वैकेंसीज रिलीज होके आ रही है, उन सभी की इसमें एग्जाम डेट लिखी होंगी, बट जो वैकेंसी रेगुलर नहीं है उसकी एग्जाम डेट नहीं लिखी होंगी, आपको देखने को मिलेगी। आप देखना, उसके बाद डिस्कशन करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब वहीं गाइस आया 2022। अब 2022 में यूपीपीएससी ने क्या किया, अपना कैलेंडर जारी कर दिया। अब अपना कैलेंडर जारी कर दिया। अब इस कैलेंडर में क्या हुआ कि LT Grade को जगह नहीं दी गई, LT Grade को जगह नहीं दी गई, एग्जाम डेट फाइनलाइज्ड नहीं किया गया। अब इसके पीछे रीजन क्या हो सकता है कि एग्जाम डेट फाइनलाइज नहीं हुआ, क्योंकि वैकेंसी अभी रिलीज नहीं हुई। अब वैकेंसी आप खुद सोचो, वैकेंसी जब रिलीज होगी तो दो से तीन महीने का तो टाइम होना चाहिए स्टूडेंट के पास, कम से कम पढ़े, दो से तीन महीने का टाइम देना पड़ेगा स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए। तो यहां पर इस रो एंड कॉलम को अगर हम देखें कैलेंडर के, तो वहां पर आपको आरक्षित जो चीजें दिखाई पड़ती हैं वो कौन सी है, वो ट्वेल्थ नंबर आरक्षित है। वहीं यदि हम बात करें तो ट्वेल्थ जो आरक्षित है आपके पास रो, ये एग्जाम डेट कब का है, आठ पांच, यानी कि मई के महीने में। तो मई के महीने में क्या एग्जाम डेट पॉसिबल होगा, यह एक सोचने वाली बात होगी। तो गाइस यदि मैं बात करूं मई के महीने में एग्जाम डेट के बारे में, तो अभी वैकेंसीज रिलीज हुई नहीं है, बट वैकेंसीज रिलीज होंगी और जिनको ये लगता है कि वैकेंसी आएगी वही तैयारी करो, जिसको नहीं लगता वो छोड़ दो तैयारी करना। तो मई की यदि हम बात कर रहे हैं तो मई में भाई एग्जाम पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि फैब आने को है और फैब आएगा, एक महीना आपको टाइम मिलेगा ही, मार्च लगा लो आप, इसमें चला जाएगा मिड मार्च तक। तो यहां पर आपको क्या होगा कि प्रिपरेशन करने के लिए भी टाइम चाहिए। तो अप्रैल मई दो महीने में इलेक्शन, दो महीने में एग्जाम करा पाना पॉसिबल नहीं होगा, तैयारी नहीं होगी स्टूडेंट्स की। उसके बाद फिर टाइम आता है आपके पास चौदह का भी है, ये भी मई में ही है, तो यहां भी पॉसिबल नहीं होगा। अब इसके बाद आप कॉलम नंबर 18 देखेंगे तो 18, 19, 20, 21, ये रो में जब आप जाएंगे, अब यहां पर ये सभी आरक्षित जगह है। अब ये क्या है, उन्नीस छह यानी कि जून का हो गया टाइम, ये आपका बाईस छह, फिर आपके पास तीन सात और वहीं आ गया ये आठ नौ ग्यारह, ये सभी आरक्षित स्पेस है। ये जुलाई में है, ये दो चीजें जुलाई में देखने को मिलेगी और ये जून में, तो एग्जाम इसी बीच में होगा भाई, जून या फिर जुलाई में। ये जो आरक्षित रो आपको नजर आ रही है यही इसी बीच में एग्जाम आपका होना है। क्लियर है? तो आप मान के चलिए अगर जुलाई में एग्जाम होता है तो तीन महीने का टाइम तो हो ही जाएगा, फैब में आपको वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी।
फेब मार्च से पहले ही आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। अगर फेब मार्च के फर्स्ट वीक में भी वैकेंसी देखने को मिलती है तो भी आपका जुलाई में एग्जाम पॉसिबल है कि आपका जुलाई में एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। अभी भी गाइस मैं यही बात कहना चाहता हूं, जिनको ये लगता है कि हमें तैयारी करनी चाहिए वो ही तैयारी करो, जिनको नहीं लगता है कि नहीं ये फेक न्यूज है हमें तैयारी नहीं करनी चाहिए, वो तैयारी मत करो यार। क्यों अपना टाइम खराब करना, अपना टाइम खराब मत करो और अपनी किसी और चीज की तैयारी कर लो। क्योंकि गाइस देखो, मेरा काम सिर्फ बताने का है, मैं तो ऐसा है नहीं कि मैं आपको कोई कोर्स बेचने आया हूं। मैं कोई कोर्स तो बेचता नहीं हूं कि हाँ भाई इतने रुपए का कोर्स ले लो, इससे ये सॉल्व हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अपना कोई ये सिस्टम है नहीं। मैंने जो भी बातें आपसे कही हैं वो सभी फ्री ऑफ कॉस्ट की बातें करता हूं, तो मेरा कोई ऐसा मतलब नहीं है कि मैं आपको पैसे लेके कोई कोर्स बेच रहा हूं 900, 800, 500, 600, 200, ऐसा कोई सिस्टम है नहीं। जो भी मैं बातें कहता हूं फ्री कहता हूं, क्योंकि मुझे जरूरत नहीं है इनकी। ठीक है गाइस, तो फ्री ऑफ कॉस्ट की बातें हैं, तो वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी, अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिलेगी और आप लोग तैयारी करो। और स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारा जो डाउट है, एक है इंटरव्यू को लेकर, तो गाइस इंटरव्यू नहीं होगा, जैसी बातें निकल के आ रही हैं सूत्रों से, तो इंटरव्यू की जो समस्या है, इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा, एक ही एग्जाम होगा और उसी के बेस पे चयन होता है। और प्री और मेंस का भी जो कॉन्सेप्ट है वो भी नहीं होगा, एक ही आपका एग्जाम कराया जाएगा और उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। और उसी एग्जाम में क्या क्या है आपका पास पता ही है आपको, जीएस है और मेन सब्जेक्ट की 120 नंबर का और आपका जीएस जो है वो 30 नंबर का है। तो जीएस हम आपको कवर करा देंगे गाइस, हम आपसे कोई पैसा तो लेते नहीं है ना, हम पैसों की बात करते हैं, हमारा सभी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट है और हम फ्री की बात करते हैं। क्लियर है गाइस? तो यहाँ पर प्री और मेंस और वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग है, तो आपको इसलिए थोड़ा पेपर टफ भी हो जाता है और आपको थोड़ी हार्डवर्क करने की जरूरत है, क्योंकि अभी से अगर मान मान के चलोगे आप लोग कि भाई वैकेंसीज नहीं आएंगी, तो जब वैकेंसी आएगी तो उस वक्त तैयारी करने की कोशिश करोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा और दिक्कतें भी आपको ही आएंगी कि आप लोग कितने टाइम में कितना सिलेबस कवर अप कर पाओगे वह आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपके मेन सब्जेक्ट का भी सिलेबस इतना ज़्यादा होगा, डीपली आपसे पूछा जाना है, वहीं जनरल स्टडीज आपसे डीपली पूछी जानी है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किलें हो जाएंगी। और लास्ट में भी मैं आपसे यही कहूंगा फ्रेंड्स, जिसको लगता है कि तैयारी करनी चाहिए वही तैयारी करो, जिसको नहीं लगता कि वैकेंसी आएगी, तैयारी करने की जरूरत है, वो तैयारी मत करो, क्यों अपना टाइम वेस्ट करना। तो बस इसी बात से मैं एंड करना चाहूँगा। और क्लासेस गाइस आपकी रेगुलर अरेंज करवाना है मुझे और वो मैं कराऊंगा, बट थोड़ा बीमार था जिस कारण मैं आपकी क्लासेस नहीं दे पाया। So guys best of luck, आप अपनी प्रिपरेशन में लगे रहिए, प्रिपरेशन कीजिए। और गाइस वैकेंसीज बहुत सारी हैं, टीचर्स बनना है आपको तो यार किसी भी स्टेट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में बनो, आप कहीं बनो, टीचिंग लाइन में जब जाना ही है तो फिर सोचना क्या। जब ओखली में सर दे ही दिया है तो मूसल से डरना क्या है कि नहीं। तो बहुत सारी वैकेंसीज है यार, डीएसएसबी का तो कैलेंडर भी है, केवीएस की वैकेंसीज भी देखने को मिलने वाली, अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिलेगी। अभी आर्मी स्कूल में वैकेंसी आई थी, वहां आप भर सकते हो फार्म, बहुत सारी चीजें हैं। तो पढ़ाई करो, मेनली है कि आप लोग स्टडी पे ध्यान करो, फोकस करो, बहुत सारी चीजें हैं लाइफ में। और lt के लिए भी तैयारी करते रहिए, करते रहिए। जब वैकेंसी आ जाएगी तो उस टाइम प्रिपरेशन करना मुश्किल हो जाएगा, फिर बाद में ही कहोगे यार थोड़ा और पढ़ लिया होता तो शायद कुछ अच्छा हो गया होता। So guys best of luck. और फ्रेंड्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा हमारे Telegram Group का, फ्यूचर मेकर्स और next fame का, उसको आप जरूर ज्वाइन कर लें। वहां पर आपको क्विज कराए जाते हैं और क्विज आपके LT Grade के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। So guys thank you very much.